हेलो फ्रेंड्स, सुबह सुबह नाश्ते में अगर गर्मा गर्म आलूके पराठे मिल जाए तो पूछे ही मत, पूरा दिन ही बन जाता है, है ना। तो चलिए आज हम बनाते हैं गर्मा गर्म आलूके पराठे। इसके लिए मैंने यहाँ पर दो बड़ी कटोरी गेहूं का आटा लिया है। स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। चम्मच हमने इसमें तेल डाला है। तो जब हम इसमें तेल का मोहन डालते हैं तो हमारा पराठा, हमारा जो पराठा है वो ऊपर से एकदम खस्ता बनती है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका एकदम सॉफ्ट सा हमें आटा लगा करके तैयार करना है। बहुत ज़्यादा टाइट आटा नहीं लगाना है, इससे आपको बेलने में भी प्रॉब्लम होगी और स्टफिंग भरने में भी प्रॉब्लम होगी। तो बढ़िया सॉफ्ट सा आटा लगा करके हमें तैयार करना है। और आटा जितना अच्छा आप मसलते हैं उतनी ज़्यादा अच्छी आपकी, आपके पूड़ी या पराठे बनते हैं। तो आप जितना अच्छे से इसे मसलेंगे इस तरह से, जितना अच्छे से उसके अंदर में एयर जाएगा उतनी ही फूली फूली आप, आपके पूड़ी या पराठे बनेंगे। तो ये लीजिए, इतना सॉफ्ट सा हमें डो लगा करके तैयार करना है। अब इसे ढक करके रख देते हैं साइड में। और यहाँ पर मैंने 500 ग्राम आलू उबाल करके रखा है, इसे छील लिया है। इसे हमें इस तरह से मैश कर लेना है। अब यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच तेल डाला है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए इसमें हम एक चम्मच भर के राई डालेंगे और एक चम्मच जीरा है। जीरा और राई जैसे जैसे ही अच्छे से फूट जाए हम इसमें हरी मिर्ची और अदरक जो मैंने कूट करके रखा था उसे डाल देंगे। थोड़ी सी मीठा नीम की पत्तियां हैं, तो यहाँ पर तीन हरी मिर्च थी और एक इंच अदरक का टुकड़ा था, इसे मैंने कूट लिया है। अदरक और मिर्च जैसे ही भून जाए इसमें हम सूखे मसाले डालेंगे। एक चम्मच इसमें हल्दी का powder डालेंगे, एक चम्मच धनिया का powder है। मसालों को अच्छे से भून लेंगे हम। इसी में हमने जो आलू मैश करके रखा था उसे डाल देंगे और इस तरह से आलू को दबाते हुए हमें इसे मिक्स कर लेना है। इससे कि आलू भी हमारे अच्छे से भून जाएंगे और जो masala हमने डाला है वो भी भून जाएगी। तो आलू के बहुत बड़े-बड़े पीस नहीं रहना चाहिए, ये आप ध्यान में रखिए। और इसे इस तरह से चम्मच से दबाते हुए आप मैश कर लीजिए। और यहाँ पर अब स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे या दो छोटा चम्मच, दो छोटा चम्मच यहाँ पर गरम masala है। बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती है। एक चम्मच यहाँ पर मैंने आमचूर का powder डाला है। इससे हमारा जो स्टफिंग है एकदम टेस्टी चटपटा सा बनेगा। अगर आलू के बहुत बड़े-बड़े पीस रहेंगे तो आपके जो पराठे हैं वो फट जाएंगे। तो इसे अच्छे से मैश कर लीजिए आप। दो तीन मिनट के लिए इसे हमें भून लेना। तो स्टफिंग तैयार है, इसे अब हम ठंडा होने देंगे। तो स्टफिंग ठंडा हो चुका है। अब हम आटा भी चेक कर लेते हैं और चलिए पराठे बना लेते हैं। इससे आलू के जो पराठे होते हैं वो थोड़े मोटे से होते हैं, एकदम पतला नहीं बनाना है हमें इसे। तो थोड़ी सी बड़ी लोई लीजिए आप, इस तरह सूखा आटा लगा लीजिए इसमें। अब थोड़ा सा बेल लेंगे हम, तो पूड़ी के साइज़ का हमें बेलना है। एक चम्मच भर के इसमें स्टफिंग डालेंगे आलू वाला।
और इस तरह से किनारे आप मोड़ते हुए इसे बंद कर लीजिए। ये देखिए, इस तरह घुमाते हुए इसे जो भी एक्स्ट्रा आटा है उसे हम हटा देंगे। इसका मुंह वापस से बंद करते हुए इसे आपस में चिपका लेंगे और इसी में हम इसे दबा देंगे। हल्का सा हल्के हाथ से इसे हम रोल कर लेंगे। इसमें वापस से सूखा आटा लगाएंगे और हल्के हाथों से इसे हमें बेलना है। तो आपको अगर प्रैक्टिस नहीं है तो आप बिल्कुल हल्के हाथ से कीजिए। अगर आलू के बड़े-बड़े पीस रहेंगे तो यहाँ पे आपके जो पराठे हैं वो फट जाएंगे, इसलिए आलू को अच्छे से मैश करना है हमें। और ये देखिए, बेलने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई मुझे और बहुत अच्छे से इसे मैंने बेल लिया है। तो थोड़ा मोटा रखिए आप, एकदम रोटी के जैसे हमें पतला नहीं करना है इसे। और एक तैयार है, दूसरा भी इसी तरह से हम तैयार कर लेंगे। तो वापस से स्टफिंग रखेंगे, इस तरह से इसका मुंह बंद कर लेंगे किनारों किनारे से मोड़ते हुए। जो भी एक्स्ट्रा आटा है उसे हम हटा लेंगे और वापस से इसे इसी में चिपका लेंगे आटे को। हल्के हाथ से इसे वापस से रोल करेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे इसमें और सेम ऐसे ही हमें बेल करके दूसरा भी तैयार करना है। तो चलिए अब इसे हम सेक लेते हैं। तो तवा हमारा अच्छा गर्म है। अब इसमें हम पराठे डालेंगे, एक मिनट रुक जाएंगे, उसके बाद तुरंत ही इसे हमें पलट लेना है। अभी नीचे ज़्यादा सेकना नहीं है हमें, नीचे जैसे ही हल्का सा सिक जाए इसे हम तुरंत पलट लेंगे। अब दूसरी साइड जो है उसे हमें थोड़ा देर तक सेकना है। तो फ्लेम को हम मीडियम कर लेंगे। पराठे बनाते टाइम आप आंच का एकदम खास ध्यान रखिए। अब जैसे ही नीचे से हल्का सा सिक जाए और ये हल्का सा हल्का हल्का सा आपको बबल दिखाई देगा। जैसे ही पराठे हल्के से फूलने लगे आप तुरंत ही इसमें हम तेल लगा लेंगे और इसे वापस से पलट लेंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छे से हमारे जो पराठे हैं वो फूल गए हैं। अब दूसरी साइड भी हम घी या तेल लगा लेंगे और इसे दोनों तरफ से अच्छा सुनहरा होने तक हमें सेकना है। तो इस तरह आप दबाते जाइए, कोई भी पलटा या कलछी ले लीजिए और इस तरह दबा दबा करके अच्छा से गोल्डन अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इसे सेक लीजिए।
तो एकदम खस्ता जो पराठे होते हैं, ऊपर से क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो दूसरा भी हम इसी तरह से सेक लेंगे। ये देखिए, सारे पराठे कहीं से भी फटेंगे नहीं और सारे पराठे इसी तरह से फूलेंगे आपके। और बहुत ही टेस्टी हमारे आलू के पराठे बन करके तैयार हैं। तो आप इसे किसी भी चटनी के साथ या अचार के साथ या दही के साथ में सर्व कीजिए। और आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।